नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar के युवाओं के लिए बड़ी खबर है, जहां अगर आप bihar police की भर्ती में आना चाहते हैं, bihar police का जॉब करना चाहते हैं, तो ये खबर बेहद ज़रूरी है आपके लिए। जी हाँ, Bihar सरकार की तरफ से आए दिन रोजगार को लेकर नई नई बहालियां निकलती रहती हैं। जहां एक तरफ महागठबंधन की सरकार बनी है और सरकार बनते के साथ ही Bihar के डिप्टी CM tejashwiyadav ने ऐलान कर दिया था कि Bihar में वो 10 लाख से भी ज़्यादा रोजगार देंगे। वहीं अगर bihar police की बात करें तो bihar police में आए दिन बहालियां जो हैं वो निकलते रहती हैं। जहां एक तरफ Bihar में जो युवा हैं, खासकर bihar police में आकर काम करना चाहते हैं, उनके लिए बेहद ज़रूरी खबर जो हम लेकर आए हैं। जी हाँ, Bihar सरकार की तरफ से ऐलान किया गया है कि bihar police में कई हजार पदों पर अब बहाली निकलने वाली है। चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं कि कितने हजार पदों पर ये बहाली निकलने वाली है और इसकी जो आवेदन है वो कब से कब तक की जा रही है। bihar police में स्वीकृत किए जाने पचहत्तर हजार पाँच सौ तैंतालीस नए पदों में अड़सठ हजार तीन सौ सात पदों पर सीधी नियुक्ति होगी। शेष सात हजार एक सौ तिरासी पदों पर फॉर्म भरे जाएंगे। नियुक्ति की प्रक्रिया जून के चरणवार तरीके से शुरू होने की संभावना है। bihar police मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार ने शुक्रवार को बताया है कि जिन पदों पर सीधी बहाली होने को है उनमें तेईस हजार छह सौ तिरानवे दरोगा, पैंतीस हजार सात सौ सतहत्तर सिपाही और आठ हजार नौ सौ सत्ताईस ड्राइवर सिपाही के पद हैं। इसके अलावा छह डीएसपी के नए पद भी स्वीकृत किए जाएंगे, जिस पर सीधी नियुक्ति होगी। पुलिस मुख्यालय के स्तर से अभी रोस्टर क्लियरेंस की कार्यवाही की जा रही है। बहुत जल्द संबंधित चयन परिषद और आयोग को अधियाचन भेज दी जाएगी। इसके बाद विज्ञापन निकालकर चयन परिषद और आयोग के द्वारा परीक्षा ली जाएगी। पुलिस बल की होने वाली नई नियुक्तियों में सत्ताईस हजार छियानवे पद इमरजेंसी रिस्पांस और स्पोर्ट्स सिस्टम होंगे। इसके तहत संचालित डायल एक एक दो सेवा के लिए भरे जाएंगे। इसमें डायल एक एक दो के पहले चरण के लिए सात हजार आठ सौ आठ पद, जबकि दूसरे चरण के लिए उन्नीस हजार दो सौ अठासी पद स्वीकृत किए जाएंगे। इसके अलावा बढ़ती जनसंख्या के अनुरूप अड़तालीस हजार चार सौ सैंतालीस नए पद सृजित हुए हैं। वहीं आपको बताते चलें कि एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार ने बताया है कि राज्य सरकार के द्वारा कुछ वर्ष के बड़े पैमाने पर पद सृजन एवं नियुक्ति की कार्यवाही की जाएगी, जिसकी कार्यकर्ता एवं स्वीकृत पुलिस बल की गुणवत्ता की वृद्धि होगी। सत्ताईस फरवरी दो हज़ार तेईस के आंकड़ों के अनुसार आईपीएस अफसरों समेत bihar police के कुल स्वीकृत पदों पर दो लाख अट्ठाईस हजार चौदह बहाली होंगी। bihar police की कुल कार्यकर्ता बल जो है वो एक लाख छः हजार नौ सौ सोलह है। वर्तमान में प्रति लाख जनसंख्या पर वृद्धि जो है bihar police कुल पदों की संख्या बढ़ाकर एक सौ तिरासी दशमलव छः पाँच हो गई है। वहीं प्रति लाख जनसंख्या पर कार्यरत बल की संख्या बढ़कर छियासी दशमलव एक दो हो गई है। वहीं आपको चलिए हम बताते हैं कि किन किन पदों पर बहाली निकलने वाली है। छह पदों पर जो है बहाली वो डीएसपी की निकलने वाली है। तेईस हजार छह सौ तिरपन दरोगा पद पर बहाली निकलने वाली है। पैंतीस हजार सात सौ चौहत्तर सिपाही पद पर बहाली निकलने वाली है। आठ हजार नौ सौ सत्ताईस ड्राइवर सिपाही पद पर बहाली निकलने वाली है। एक सौ तिरानवे पुलिस कर्मियों का राष्ट्रीय औसत के प्रति एक लाख आबादी पर होने वाली है। एक सौ तिरासी पुलिस कर्मियों पर पद स्वीकृत के लिए Bihar के प्रति एक लाख पर छियासी पुलिस कर्मी कार्यरत हैं। फिलहाल Bihar में एक लाख आबादी पर दो लाख अट्ठाईस हजार स्वीकृत बल है। bihar police में एक लाख छह हजार नौ सौ सोलह कार्यरत पुलिस बल पर Bihar में है। वहीं हम आपको बताते चलें कि अब bihar police की जो बहाली है वो जून के महीने से शुरू होने वाली है। अगर आप bihar police की परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बड़ी अपडेट है। हमने आपको विस्तार से बता दिया है कि किन-किन पदों पर आने वाले दिनों में कितनी बहाली निकलने वाली है। जहां एक तरफ Bihar सरकार की तरफ से खासकर bihar police जो है उस विभाग में लगातार बहाली की जा रही है, जहां, जहां 112 जो डायल नंबर है इसको लेकर लगातार bihar police जो है बहाली की प्रक्रिया शुरू कर रही है। वहीं हमने आपको बता दिया है कि कितने हजार पदों पर जो है वो डायरेक्ट बहाली होने वाली है और जो बाकी के पद बचे हैं उन पर आपको फॉर्म भरकर परीक्षा देना होगा। फिलहाल खबर में इतना ही। और भी न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें news4nation।